दोस्तों आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल नोटबोर्ड में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम class 10th social science का जो syllabus है सेशन 2024 और 25 के लिए वो अच्छी तरीके से जो डिस्कस करने वाले हैं कि कौन-कौन से चैप्टर आपके mid term exam में आएंगे, board exam को क्या syllabus होने वाला है, किस बुक से कितने नंबर का पेपर आने वाला है। ठीक है, तो एक एक करके आप सारी चीज़ें ज़रूर देखते चलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ सबसे ऊपर जो आपको दिख रहा होगा, जो आपको डिवा-, डिवीज़न दिखा रखा है किस बुक से कितने नंबर के क्वेश्चन आने वाले हैं। आपको पता है आपकी चार बुक है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी की है, पॉलिटिकल साइंस की बुक है और एक इकोनॉमिक्स की बुक है। चारों बुक से यहाँ पे दोस्तों बीस-बीस नंबर के क्वेश्चन आपके board exam में आने वाले हैं। तो ये टोटल अस्सी नंबर हो गए। बाकी जो बीस नंबर है वो इंटरनल असेसमेंट के हो गए। तो ये आपके टोटल सौ नंबर social science के इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है। ठीक है दोस्तों, अब जब mid term exam होगा उसमें क्या syllabus होने वाला है, तो हिस्ट्री की जो बुक है उसका chapter number one the rise of nationalism in Europe, ये आपके mid term exam में आ रहा है। ठीक है, यहाँ पे ये सारी चीज़ें सजेस्ट कर रखी है, आप इसमें क्या क्या कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें लिख रखी हैं। ठीक है, आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, कौन कौन से चैप्टर आपके आ रहे हैं। फिर हिस्ट्री का ही सेकंड चैप्टर है नेशनलिज्म इन इंडिया, ये भी आपके mid term exam में आ रहा है। फिर दोस्तों ये हिस्ट्री का ही फोर्थ चैप्टर है द एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन। ठीक है, और इसमें एक चीज़ क्या ध्यान रखिए, ध्यान रखने को बोली है कि ये जो चैप्टर है बस पीरियोडिक टेस्ट में या mid term exam में आएगा, ये board exam में आपके नहीं आने वाला है, तो ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा। फिर दोस्तों ये पोल साइंस का जो है chapter number one power sharing, ये आपके mid term exam में आ रहा है। चैप्टर नंबर टू है फेडरलिज्म, ये भी आपके mid term exam में आ रहा है। चैप्टर थर्ड है दोस्तों जेंडर रिलीजन एंड कास्ट, ये भी mid term exam में आ रहा है। ठीक है दोस्तों, फिर आती है आपकी ज्योग्राफी की बुक, उसमें पहला chapter resource and development mid term exam में आएगा। Forest and wild life resources chapter number two, ये भी mid term में आ रहा है। थर्ड चैप्टर जो आ रहा है दोस्तों वाटर रिसोर्सेज। ठीक है, फिर आता है इकोनॉमिक्स में चैप्टर नंबर वन डेवलपमेंट, और दूसरा जो आपका चैप्टर है sectors of the Indian economy. तो ये जितने भी मैंने आपको अभी चैप्टर्स बताए चारों बुक के, ये सारा जो syllabus है दोस्तों ये आपके mid term exam में आ रहा है। ये आपको तेरह सितंबर तक कंप्लीट करना है। फिर आपका जो mid term exam होगा सितंबर एंड में या अक्टूबर में, उसमें इन्हीं सारे चैप्टर से क्वेश्चन आएंगे। एक चीज़ याद रखना दोस्तों, जो एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन जो हिस्ट्री का फोर्थ चैप्टर है वो बस आपके प्री बोर्ड, पीरियोडिक टेस्ट और mid term exam के लिए, ठीक है दोस्तों, उससे board exam में क्वेश्चन नहीं आने वाला है, तो ये ध्यान रखिएगा। अब mid term जब आपका ख़त्म हो जाएगा उसके बाद आपको क्या-क्या पढ़ना है, तो हिस्ट्री का ही चैप्टर नंबर थ्री है the making of a global world. ठीक है, इसमें भी सब टॉपिक्स दे रखे हैं, ये सब आपको पढ़ना है।
फिर हिस्ट्री का फिफ्थ चैप्टर है print culture and the modern world, ये आपको मिड टर्म के बाद पढ़ना है। फिर आपकी दोस्तों पोल साइंस की बुक है chapter number four political parties, ये आपको मिड टर्म के बाद पढ़ना है। चैप्टर नंबर फाइव दोस्तों आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी, ये भी मिड टर्म के बाद पढ़ना है। फिर जियोग्राफी का chapter number four agriculture, geography का chapter number five mineral and energy resources, chapter number six geography का मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़, ये सारा आपको मिड टर्म के बाद पढ़ना है, ठीक है दोस्तों। और चैप्टर नंबर सेवन जो है geographical life lines of national economy, ठीक है। और इस चैप्टर को भी जो आपको बस मिड पीरियोडिक टेस्ट या mid term exam या मतलब जो प्री बोर्ड होंगे उस उनके लिए पढ़ना है। इसमें से आपको यहाँ ब्रैकेट में क्या लिखा गया है कि जो मैप वर्क है वो बस board exam में आएगा इस चैप्टर से, यानी इस चैप्टर की थ्योरी आपको नहीं पढ़नी। इसमें जो मैप है बहुत सारे, कि कौन सा जो है पतन कहाँ पे है, कौन सा बंदरगाह कहाँ पे है, कोस्ट कहाँ पे है, ये सारी चीज़ें, एयरपोर्ट कहाँ पे है, ये सारी चीज़ें आपको मैप में भरनी आनी चाहिए और इससे आपके board exam में मैप का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो थ्योरी इस चैप्टर की नहीं पढ़नी। और एक पिछला चैप्टर जो आपको बताया था मैंने, ग्लोबलाइजेशन वाला जो चैप्टर था, एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन वाला चैप्टर, वो भी आपके board exam में नहीं आएगा, ठीक है दोस्तों। फिर इकोनॉमिक्स का जो चैप्टर नंबर थर्ड है मनी एंड क्रेडिट, ये आपको मिड टर्म के बाद पढ़ना है। Chapter number four globalisation and the Indian economy, ये भी मिड टर्म के बाद पढ़ना है। तो ये जितना भी syllabus है मिड टर्म से पहले का और बाद का कंप्लीट syllabus आपको तेरह दिसंबर तक कंप्लीट करना है। उसके बाद रिवीजन करना है और जो आपका प्री board exam होगा उसमें सारे syllabus आने वाला है जो जो मैंने आपको बताया। दो चैप्टर आपको मैंने बताया कि वो बस मिड टर्म तक आएंगे, ठीक है, और दूसरे वाले चैप्टर में से बस मैप आएगा board exam में। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। फिर जो आपका पेपर होगा उसमें पूरा syllabus आने वाला है, ठीक है, जो board exam होगा या प्री बोर्ड होगा। प्री बोर्ड और बोर्ड का पैटर्न सेम होता है, तो जिस तरीके का पेपर प्री बोर्ड में आएगा उसी तरीके का लगभग जो है पेपर board exam में आता है। अब मैप आपको पता है कि हिस्ट्री में या फिर मतलब social science की बात करें तो बहुत सारे मैप होते हैं। हिस्ट्री में कौन कौन से मैप आ रहे हैं आप देख सकते हैं, ठीक है। चैप्टर नंबर नेम लिखा है नेशनलिज्म इन इंडिया, इसमें से कौन कौन से मैप आ रहे हैं। कांग्रेस के सेशन कहाँ कहाँ पे हुए थे, कोलकाता, नागपुर, मद्रास। सत्याग्रह मूवमेंट कहाँ हुआ था, खेड़ा, चंपारण, ठीक है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट चीज़ें। जलियांवाला बाग कहाँ पे, दांडी मार्च कहाँ हुआ था, एरिया आपको पॉइंट करना आना चाहिए मैप पे। फिर ज्योग्राफी का एक चैप्टर है रिसोर्स एंड डेवलपमेंट, इसमें मेजर सॉइल टाइप्स यानी कहाँ पे किस तरह की सॉइल मिलती है, ये आपको मैप पे पता होना चाहिए। फिर ज्योग्राफी का अगला चैप्टर है वाटर रिसोर्सेज, इसमें जितने भी डैम्स है, भाखड़ा नांगल डैम कहाँ पे है, टेहरी डैम कहाँ पे है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। एग्रीकल्चर ज्योग्राफी का चैप्टर है, इसमें कहाँ पे ज़्यादा राइस होती है, वीट कहाँ पे होती है, शुगर केन, कॉफ़ी कहाँ ज़्यादा मिलता है, मेजर प्रोड्यूसर कौन है, ये सब आपको मैप पे पता होना चाहिए। फिर है इंपॉर्टेंट चैप्टर है मिनरल एंड एनर्जी रिसोर्सेज, इसमें आयरन और माइंस यानी लोहे की जो खान है कहाँ कहाँ पे है, जैसे बेल्लरी में है, मयूरभंज में है, दुर्ग में है, ये सारी चीज़ें। कोल माइंस कहाँ कहाँ पे हैं, ऑयल फील्ड्स कहाँ पे हैं, पावर प्लांट्स ये सबसे इंपॉर्टेंट है। थर्मल पावर प्लांट कहाँ पे है, न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पे है, नाम आपको पता होना चाहिए और मैप पे आपको लोकेशन पता होनी चाहिए, ठीक है। आपका मैप board exam में आ सकता है, इसमें से तो ज़रूर कोई ना कोई जो है पॉइंट करने के लिए आएगा ही आएगा। ये जो चैप्टर है मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज, ठीक है दोस्तों, इसको एक बार याद कर लीजिएगा, बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो याद हो जाएगा आपको लोकेशन। फिर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री कहाँ है, आयरन स्टील प्लांट्स कहाँ पे है, ये भी इंपॉर्टेंट है। सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क, ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जैसे बेंगलुरु में है, नोएडा में है, ऐसे आपको लोकेशन पता होनी चाहिए। फिर life lines of Indian national economy, इसमें भी सी पोर्ट्स कहाँ कहाँ पे है, कांडला एयरपोर्ट कहाँ पे है, कोची वाला कहाँ पे है, एयरपोर्ट्स जो इंटरनेशनल है वो कहाँ पे है, उनका नाम मतलब क्या है, आपसे बोल देंगे तो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट को मार्क कीजिए, तो आपको पता होना चाहिए दिल्ली में है, तो आपको वहाँ मार्क करना पड़ेगा। तो ये सारे आपका मैप आइटम्स है जो आपके board exam में आने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। और वेटेज की अगर बात करें तो आपका पेपर अस्सी नंबर का जो होगा उसमें बीस तो एमसीक्यू होने वाले हैं, यानी पच्चीस परसेंट एमसीक्यू वाले क्वेश्चन है। नैरेटिव क्वेश्चंस यानी कि दोस्तों दो दो नंबर के या चार नंबर के दो क्वेश्चन होंगे, ठीक है, या आठ नंबर हो गया। फिर दोस्तों मतलब दो नंबर के चार क्वेश्चन होंगे, तीन नंबर के जो है पाँच क्वेश्चन होने वाले हैं, तो पंद्रह नंबर। चार नंबर के तीन क्वेश्चन होने वाले केस स्टडी वाले, पाँच नंबर के चार क्वेश्चन होने, होने वाले जो लॉन्ग आंसर वाले होते हैं, और मैप वाला आपके पाँच नंबर के क्वेश्चन होने वाले हैं। तो ये टोटल आपका अस्सी नंबर बनता है, ठीक है दोस्तों। कॉम्पिटेंसी लेवल यानी कि डायरेक्ट याद करने वाले जो है चौबीस नंबर का क्वेश्चन आएगा, कंसेप्ट अप्लाई करने वाला ग्यारह नंबर का, और कुछ क्रिएट करके नया चीज़ करने वाला चालीस नंबर का, और मैप स्किल पाँच नंबर। तो पाँच नंबर का जो आपका मैप है आप आसानी से जो पाँच में से पाँच ले सकते हैं अगर आपने बार बार उस मैप को देखा है और आपने प्रैक्टिस की है। साथ ही साथ दोस्तों जो आपका इंटरनल असेसमेंट होता है उसमें आपको प्रोजेक्ट बनाना होता है, तो उसमें बहुत सारे टॉपिक है, जैसे आपको यहाँ तीन टॉपिक दे रखे हैं, आप इसमें से किसी पे भी बना सकते हैं, ठीक है। और या फिर आप अपने टीचर से पूछ सकते हैं, ठीक है, वो आपको हेल्प करेंगे कौन सा टॉपिक आपको बनाना चाहिए, ठीक है। ये पाँच नंबर का प्रोजेक्ट होता है, इसमें कंटेंट ओरिजिनल कहाँ से ओरिजिनल है, स्किल आपने क्या क्या यूज़ करी है, एक्यूरेट है या नहीं। फिर दूसरा क्या है कि आपने क्या क्या चीज़ें इसमें यूज़ करी है। फिर एक नंबर का आपका वाइवा होता है, तो ये पाँच नंबर आपको मिलता है प्रोजेक्ट से, ठीक है। अब प्रोजेक्ट जैसे हर चैप्टर में से प्रोजेक्ट के कोई कोई ले रखे, सजेस्ट कर रखे कौन कौन से प्रोजेक्ट आप बना सकते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट उतना नहीं है, ये आप एक फिर भी देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। यहाँ आपको बहुत सारी चीज़ें बता रखी है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको एक छोटा सा प्रोजेक्ट मिलता है, आपको टीचर से आप पूछ के कोई सा भी एक प्रोजेक्ट बना सकते हैं, ठीक है। फिर आपको उसे प्रेजेंट करना होता है, दिखाना होता है, फिर आपका उस पर बेस पे वाइवा होता है, ठीक है दोस्तों, तो ये इसके आगे तो वही सारी चीज़ें हैं, प्रेजेंट कैसे करना है ये सारी चीज़ें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप syllabus समझ गए होंगे, मिड टर्म में कितने चैप्टर्स आ रहे हैं, प्री बोर्ड और बोर्ड में क्या syllabus होने वाला है। दो चैप्टर मैंने आपको बताए थे, उनका नाम ज़रूर ध्यान रखिएगा। एक था द एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन, जो मिड टर्म या पीरियोडिक असेसमेंट में आएगा बस, और दूसरा जो था दोस्तों आपका, उसमें आपको बस क्या करना है कि मैप आपको याद करना है board exam के लिए। ठीक है, वो मैं अभी आपको दिखा दूंगा कौन सा चैप्टर था वो। वो जियोग्राफी का शायद चैप्टर था, उसमें आपको बस मैप याद करना है। ठीक है, मैप में से क्वेश्चन आपके board exam में आएगा। ठीक है, तो इन दो चैप्टर को छोड़ के बाकी जितने भी चैप्टर हैं उनको ज़रूर आप याद कीजिएगा अच्छे से, उनकी थ्योरी पढ़िएगा, उनके रिवीजन जितना करेंगे उतना अच्छा आपको हेल्प होने वाली है। और मैप आप जितनी बार दोस्तों देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा। ठीक है, मैप के जो है पाँच नंबर होते हैं, आसानी से आप ले सकते हैं, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता उसमें, बस आपको जगह याद हो, या अगर आप थोड़ा भी, थोड़ा सा भी अगर आपको एक्यूरेट लोकेशन पता है तो भी आपको नंबर मिल जाएंगे। ठीक है, अगर आप पॉइंट को थोड़ा सा भी उसके आसपास मार्क करते हैं तो। एक तो ये चैप्टर था दोस्तों द एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन। एक और दोस्तों पीछे चैप्टर था कोई, मैं एक बार बता देता हूँ आपको फिर से, जो आपको बस board exam में उसका मैप पढ़ना था। ठीक है दोस्तों, मैं एक बार ढूंढ देता हूँ आपके लिए। Life lines of national economy, इसमें से आपको बस मैप पढ़ना है board exam के लिए। ठीक है, थ्योरी नहीं पढ़नी है, ये चैप्टर नहीं पढ़ना है। ठीक है, और द एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन वो बस आपके मिड टर्म या पीरियोडिक असेसमेंट में आने वाला है। तो ये पूरा आपका दोस्तों social science का syllabus था। उम्मीद करता हूँ आप अच्छे से समझ गए होंगे। कोई डाउट है तो दोस्तों आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको जो है ज़रूर रिप्लाई करूँगा। ठीक है, और आपकी हेल्प करूँगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको syllabus समझ आ गया। ठीक है, तब तक आप पढ़ते रहिए दोस्तों, आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, see you again and thanks for watching.